बाई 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 या रे क्वाँ तुम्हे लड़के ऐसे क्यों देखते रहते हैं हे वहाँ क्या देख रहे हो डरते है न अगर दस बार देखेंगे तो शायद डर्डी कर जाए इसे लिए बार बार देखते हैं क्या ऐसा कोई है जो तुम्हे ना देखता हो उसके लिए क्यारेक्टर अच्छा होना चाहिए अगर कहीं ऐसा लड़का होगा वो मुझे नहीं देखेगा और मुझे उसी की तलाश है हां एक मिनटा है हां तो अरजु ना गी तेर वाली अरजाना डिवार उच जड़ाई उचेम मुझें हिंधना है तो इक बने नहीं प्रक्मस के नहीं है। Одoh जो दिखती है कि मस्कोरागर देखती है। लड़की ऐसे पागल हो जाते है। जब किसी लड़की से प्यार करते हैं तो उसके निकराग घवत्व ह resept, हमेशा डर लगा रहता है कि कहीं उसके दिल में मेरे सिवख कोई और तो नहीं है एक बार प्यार हो गया ना तो आदनी बेकार जैसे ये अबे घर की नजर, बाहर वालों की नजर, गाउवालों की नजर आम काटना छोड़, इधर आ तेरी नजर उतार दूँ आ न, तू नहीं आएगी तो इसकी नजर उतार दूँ इस उता है माँ राम, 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 देखो कितनी बुंदे टपक रही है कितनी नजर लगी है मेरे बेटी को कालेज के सारे लड़कों की नजर लगी है इसके बाद तेरे ही पास आ रही हूँ एक ही ड्रॉब गिरा है, नहीं लगी बाना से हम कितना प्यार करते हैं ये तो आप जानते ही ही सर एक आवारा लड़के ने गाउं की लड़की को भगा कर शादी कर ली सर हमारे लोग उसे समझाने गय थे सर मजाक मजाक में हाथा पाई हुई और वो मर गया सर पाई है, यही आपकी जिन्दगी का न्यूटन लाउ होता है, पैसकल लाउ होता है ठीक है, कोई तुम्हारे सामने नाटक कर रहा है, यह जानने के लिए तुम क्या करोगे, उसके लिए उसकी फैमिली बैग्ग्राउंड जानना बहुत ज़रूरी है, उसका भविश्य कैसा है, वो आगे बढ़ने वाला है या पीछे आने वाला है, यह जानना ज़रूरी है, क्या समझे इंसान को देखकर ही उसे न समझे तो ऐसी पढ़ाई लिखाएगा क्या फायदा है अच्छा बुरा सोचते रहेंगे तो शादी कैसे होगी मैं तो कहती हूँ पढ़ाई करते समय अगर लड़की का रिष्टा हो जाए तो हम सब की लिए अच्छा है मा अगर मैं शादी करूँगी तो इंकम टैक्स ओफिसर से ही करूँगी इसके सिवा किसी से नहीं यही मेरा फैसला है क्या कहा तुने क्यो मेटी तुमने भी उसके तरह सोचा है क्या उस income tax officer का कोई भाई या friend होगा ना मैं उसी से शादी कर लूगी अच्छा ए बताने का सही time है तू बताते तू नहीं बता सकता अमें क्या करना अपना हिस्सा मिल जाता है ना वो छोटी छोटी बातों से फायदा उठा लेता है इसे लिए उसको silent killer केते हैं वो देखो कितना बेशरम है बीबी ने एक ग्लास लच्टी पिलाई उसके भी public city कर रहा है उससे जीतना इतना आसान नहीं होगा confirm पहले ये भी पीतो रहा हूँ लगता है आज पहर किसी किशामत आने वाली है यह अरजुन कौन है किसलिए वो क्या है न हमारे चेवन साब को वोट देने वाले और वोट जुटाने वालों से बहुत प्यार है तो मिलने बुला है वोट हम देते हैं कि वो देते हैं उनसे गव वो है काहां चलना है दोखा दिया है सर आपने हमें धोका दिया है वो भी बूरी तरस है लेकिन फिर भी मुझे एक बात की बहुत खुशी है हम लोगों के बीच कोई दिमाग वाला तो पैदा हुआ इस बात की मुझे बहुत खुशी है सर आपने मुझे धोका दिया है सर सर कहों में कोई जरा सा भी पढ़ लिख ले तो आप उसे जॉब दिलवा देते हैं लेकिन अब जब मेरे बैटे की बारी आई तो कहते हैं कि उसके पास अकल नहीं है क्यों अगर वो मंद बुद्धी है तो क्या उसे दुनिया में जीने का हक नहीं क्या वो किसी भी काम के लाइक नहीं मैंने 25 सालों से 25 सालों से आपको अपने दिल में जगे दी है सर और इसके बाप भी आपके साथ हूँ अगर तुम नहीं करोगे तो और कौन करेगा तुम्हारी तो उमर है लड़कियों के पीछे भागनी की इसमें कुछ भी गलप नहीं है बस इस बात का ध्यान रखना कि लड़की खूब सूरत हो तब ही तो जंजट करने का फाइदा है कुछ सेट करना है ना तो फिर वहाँ जाकर सेट करो अरे तुम जाओ ना तुम्हें बहुत से फालतू काम करने होंगे जाओ ये जो अपना चिठी वावू है ना ये अपने गाउं का अपनी अकल को अच्छे काम में इस्तिमाल कीजे उसमें हम भी आपका साथ देंगे गरम खून है और कोई काम भी नहीं है एक डम खाली हो फिर मिलते हैं आपको क्या लगता है ये कुछ भी करेगा और मैं चुप-चाप देखता रहूँगा चलता हूँ अर्जुन के बारे में मुझे पूरी इन फॉर्मेशन चाहिए और शुरुआत इसी से करें तेक देख देख उधर तेक कौन है वो तेरा रिष्टेदार है मैंने पहला मर्डर बीस रुपे के लिए किया था फिर एक सो बीस रुपे के लिए उसके बार चार सुरुपे के लिए अब दो लाक लेता हूँ ये फ्री है तेरी खादिर देखो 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 कर मुझे अजीब सा लग रहा था पता है ये सब तुम्हें क्यूं बता रहा हूँ तो एक बार फिर से सुन लो पबलिक के सामने मुझे रेस्पेक्ट चाहिए प्लीज स्माइल वो बात नहीं मानेगी तो तू हाथ नहीं अड़ाएगा और तू नहीं अड़ाएगा तो मैं नहीं अड़ाओंगा कब तक बरदास्ट करेगा जब तुझ जैसे बत्तमीज को इतना घुरूर है तो सोच मुझे कितना होगा लड़की है यार छोटी सी बात पर आंसो निकलाते हैं वो यहां पर है इसलिए तो अभी तक बचा हुआ है अगर वो हट गई तो समझ ले यहां पर तू फान आ जाएगा क्या खाता बीस रुपे के लिए मदर किया एक सो बीस रुपे के लिए मारा कभी सोचा है कि तेरी मौत किस तरह से होगी हस बें हस ना हस ना हस तुम जाओ बें आज का एजेंड़ा यह है कि चुप चाप डाड़ी बनवा लो और मैं बना हूंगा तुम यहाँ क्या कर रहे हूं आज संडे है ना घर में बहुत बोरू रही थी और तुमने बताया था कि तुम यहाँ पर हो तो मैंने सोचा यहाँ पर आ जाओंगी तो टाइम पास हो जाएगा मैं तुमारी दाड़ी पनाओ नई तुम रहने दो बनानी दो ना कहा ना रहने दो मुझे आता है लाओ दो ना दे दो दे दो टाइम पास के लिए लड़कों को अच्छा काम है यह सेलून के तरफ से नहीं है बेटा इतना ही शौक है तो अपनी ले के आ देखे प्रूंद्स प्रूंद्स एह सुम्हें! हुआ!! तुम्हेन तुम्हेन! बढ़े। पर निकलो यांसे! निकलो यांसे! रहे बोड़ा! चलो पॉली बॉल यहां से लो अगले दो दिन तक इस ग्राउड में कोई भी पैर में रखेगा यहां हमारे चैर्मेंन चाहणí रखने वाले हैं मीटिंग अपने घर में रहो हम यहीं खेलेंगे और तुम इतना क्यों बढग रहे हो ना तुम बोट डालते ओ ना खेलते ओ हमें गुस्सा आ गया तो छोड़ेंगे नहीं और हमें गुस्सा आ गया तो तू सिधा उपर पहुंच जाएगा है तू इन्हें अटा मैं देख्टा हो एक बार बोला ना यहां मीटिंग होगी बंद करो यह सब मीटिंग मीटिंग जो भी करना है वो अपने घर पर करो हम किसी देता है तुझे पता नहीं है तू किससे बात कर रहा है ना तो यहां कोई कम है ना तो यहां कोई जादा है प्रजा ही भगवान है डेमोक्रेटिक इंडिया अधिकार के लिए अत्याचार सक्ता पाने के बाद एहंकार अपने स्वार्थ के लिए तुम जैसे बेकार न अवे कहा जा रहा है तेरी आउकात क्या है एक बार मार खाके पेटनी भरा चल पीछे दोनों टाइम कहाने को मिलता है ना सिर्फ अर्जुन के साथ ही नहीं अगर किसी के साथ भी गलत किया तो यही रेक्शन होगा बोल दे जाके चेर्मेन से हमारी भला इसी मेंगी चुपचाप यहां से किसक नहीं है चलो यहां से आज के एजेंड़ा पता है कुछ भी हो जाए डर्ना नहीं है वो तुम्हें देखि रहे है एक तरफ एलेक्शन है और दूसरी तरफ फैमिली की ज़त किस पर द्यान दूँ किस पर द्यान न दूँ पहले लड़कों पर द्यान दूँ या फिर एलेक्शन के बारे में सोचू जल्दबाजी से काम नहीं चलेगा सोचना पड़ेगा तीन सो साथ डिगरी तक पूरा देखना होगा किस एंगल से कहां से उसके बाद आई सुन्दा अभी उसके बाब को मत बताना एक बाद बता है वो जो अर्जुन से लड़ाई हुई थी तो एक लड़का मुसे मिला था ना जो उसके सपोर्ट में कुछ बाते कह रहा था याद है वो कहा है और देखो देखो चेर्मेंग साब आ रहे है्नमस्ते से नमस्ते शाहिए रहे हैं कहां कहा है यह सोलापुर का दूसरे राजे का है यह कहां पैदा हुआ है बीज कहां चाया, किस ने पैदा किया अगर देखा जाए तो इस सवाल का कोई मतलब नहीं बनता है लेकिन फिर भी ये सब पता करना चाहिए मानुभव जी हम आपके लिए ही आये हैं आपके बेटे को देखा अच्छा दिखता है वो बात भी अच्छी करता है हाइट वाइट अच्छी है काफी उसकी दिमाग भी तेज है तो बस वही देखने चला आया कि आखिर उसे ये सब खूबियां मिली कहां से हैं सुनकर बड़ा अच्छा लग रहा है साब कि आपके जैसा पार्खी इंसान उसकी तारीफ कर रहा है वैसे सब उसकी तारीफ ही करते है पर ऐसे लड़के को कितना समभाल कर रखना चाहिए जानते हो न वो क्या करता है कहां आता जाता है सब ख्याल रखना चाहिए इस प्याज की तरह आप क्या कह रहे हैं मेरी समझ में कुछ भी नहीं आ रहा मेरी समझ में तो अपने बेटे की बाते भी नहीं आती इसलिए मैं उससे कुछ पूछता भी नहीं और साब मुझे तो आपके यहां आने का मकसद भी नहीं समझ में आ रहा तो पूछ सकता हूँ क्या मैं किसी के सामने जुपता नहीं वो भी बिल्कुल आपकी ही तरह है मेरा बेटा भी किसी के सामने नहीं जुपता मेरा बेटा भी इस प्यास की तरह है चाहे कच्चा खालो, चाहे चटनी बनालो, चाहे सबजी में मिलालो वक्त वक्त आने पर धर्ती को प्यास की तरह गुमा दूंगा बहुत बहादूर इंसान वह यार वैसे तुम पुलिस वाले गाउ में किसी को भी देखते हो तो वो कौन है उसका मकसद क्या है वो कहां का रहने वाला है नाम क्या है किसी से डरता है या नहीं उसकी पूरी कुंडली निकाल लेते हो यहां तक कि वो समुद्र से कितनी हाइट पर है सुरी की किरण उस पर डायरेक्ट पड़ती है या नहीं ये सब भी पता कर लेते हो तो इसका भी पता होगा यहां कितने दिन उसे हो चार महिने से तब तो अब तक वो सब को जान गया होगा होसला भी बढ़ गया होगा आप क्या करोगे? जब चाहे उसे मार सकते हैं डायरेक्ट? कोई पूछने वाला नहीं उस वक्त उसके पीछे उसके गाउं में चार-पांच लोग साथ में कुछ लोग होते हैं बेमतलब की टांग अड़ाने वाले ये भी वैसा ही कुछ है निठला क्या नाम था उसका जो उसके साथ था वो लड़का अर्चुन मैंने भी किसका नाम लेकर मुझ खराब कर लिया मैंने भी कभी नहीं सोचा था कि मैं इस तरह का इंसान बनूँगा इसलिए तुम्हेने एक्जाम भी नहीं दिया था उतनी अकल ही नहीं थी अब इसे देख लो ये क्यों भटकता फिर रहा है क्यों लोगों को मार रहा है इसे खूद भी नहीं पता तुझे पढ़ाई करनी चाहिए मौबत में क्यों फसा है मैं तुझे भी नहीं पता एए तुपिछाट इतनी देर से बोल रहा हूं फिर भी कोई असर नहीं हो रहा है एक हाथ जोर से पड़ेगा न तो जिन्दा नहीं बचेगा आपसे कोई मिलने आया है अर्जुन का है यहीं है कहाँ पर है अंदर लॉक अप में मार दिया या मारने वाले हो हमारे देश में सब के लिए एक ही कानून है न अगर कोई गलती करे तो कोट उसे सजा देता है जवान हो न खून गरम है राद भर मीन नहीं आ दो सुबह सब साथ जाएंगे तब तक यहीं बैठता हो अधर गंटे का टाइम है आँ तो ठीक है ना आखिर मैं भी तो देखूं यह अरजुन है कौन कभी कभी कुछ काम पबलिक के लिए भी करने पड़ते हैं नवस्ते साथ नवस्ते सार बैठी है वो जगह अच्छी है वहां पर लगा आँ बैठी है अगर किसी को बचाना है तो जगह अपनी होनी चाहिए और वहां पर लोग भी हो जो अपने होने चाहिए ऐसा होनहार नौजवान पागलों की तरह घुमता रहेगा तो फिर देश का क्या होगा ऐसा है तो फिर इनको घर पे रहना होगा किसी लड़की के पीछे पड़ जाएगा उसकी जिन्दगी में गुसना चाहेगा उसके घर में पहुँच जाएगा तो हम चुप रहेंगे क्या उसकी चमड़ी निकाल देंगे जहां पर मानाव संबंदों के बीच समस्याओं को सुल जाया जाता है वो कौन सा कोट है जब लड़कों की सोच को कोई कानून कंट्रोल में नहीं कर सकता तो लड़की के गुसे को कौन करेगा जिसके पास ताकत उसका कोट जितना पैसा उतना न्याए आप बहुत समझदार हैं सर एक्टिंग भी बहुत अच्छी करते है अब लिक को आप पर बहुत भरोसा है कितने गलत काम किया हैं कितने गले काट कर यहां तक पहुँचे हैं कुछ सोचित नहीं से यह असलेत कभी खुलेगी नहीं यह आपकी सबसे बड़ी गलत फहमी है जीटी भी कम नहीं होती किसी को कमजोर समझकर उस पर वार करने की गलती मत करना क्या सोचा था उसकी जान ले लोगे यह सोचना तुम्हारी सबसे बड़ी भूल है कभी सोचा है उसके मरने के बाद उसके माबाप का क्या होगा उनकी भी कुछ आशाय हैं उनकी भी कुछ सपने हैं जान का डर हो तो कोई कुछ भी कर सकता है फिर तुम्हारा दिमाग तुम्हारा पावर सब धरा रह जाएगा नेक्सलाइट के साथ गूमते और बड़ी-बड़ी बाते करता है, तुझे भी अंदर जाना है क्या? सच क्या है ये आपको भी पता है और मुझे भी अगर आपके अंदर सच पोलने की हिम्मत है, तो यहां सूट कर चले जाए वरना मुझे सबको बताना पड़ेगा कि सचाई क्या है जाए सर, जाए कितनी बार कहा है छोटे-मोटे कामों के लिए मुझे मत बुलायकर, पागल कही क्रा अरो पापरे, अगर एक मेले टौर रुका तो ये तो मुझे आखों याखों में बार देगा है आया साप